हाई वे पर हॉइट कालर का अलग अलग टाइप्स का लाइन बनाया जाता है इसका मदलब क्या है अगर रोड में सॉलिट हॉइट लाइन होती है तो इसका मदलब है कि आप जिस लेन में कार्ट चला रहे हो उसी लेन में सिधा जाना होगा आप इस सॉलिट हॉइट लाइन को प्रोस नहीं कर सकते आप इस रोड पर कोई भी बाहन को ओवर्टेग नहीं कर सकते हो लेकिन रोड से बाहर जाने के लिए आप इस लाइन को पर कर सकते हो इस लाइन को बेडिया लाइन भी कहते है अगर रोड में ब्रोकेन वाइड लाइन होती है तो इसका मतलब है कि अगर आपको कोई खादरे नहीं लग रहे है तो आप Lane बदल कर Overt Ag कर सकते हो। ऐसे लाइन को Lane Divider कहते है। रोड में जहां तक यह double solid white line है। ऊहां तक आप किसी भी बाहन को Overtag नहीं कर सकते हो। रोड में solid and broken white line का मलब है। अगर आपकी तौलब की लाइन ब्रोकेन लाइन है तो आप उबर्टेक कर सकते हो लेकिन आपकी तौलब की लाइन सॉलिड है तो आप उबर्टेक नहीं कर सकते